आगरा के थाना हरी परवत शेतर से थाना पुलिस, एसोजी और सर्विलांस टीम ने तसकरों से गांजा के खेप बरामद किये हैं ये बरामदगी हरी परवत शेतर के ट्रांसपोर्ट नगर से एक एम्बूलेंस से हुई है जिसमें से करीब 200 किलोमेचर गांजा बरामद हुआ है गांजा की खेप उडिसा से दिल्ली इंसिया जानी थी इसी बीच आगरा के पुलिस को मिली जानकारी पर उन्होंने कारवाई शुरू कर दी और एम्बूलेंस को पकड़ लिया जाज के दौरान अलग-अलग राजियों की नंबर प्लेट भी बरामद हुई है तो ये बड़ी काम्याभी पुलिस को आगरा पुलिस को मिली है जहां पर एक बड़ा खुलासा किया गया है 200 खिलो गांजा बरामद किये गए हैं बताया जा रहा है ये गांजा की खेप उडिसा से दिल्ली जा रही थी नौइडा जा रही थी लेकिन एन मौके पर जब सुराग मिला या इंफर्मेशन मिला उसकी बाद पुलिस ने इस इसे बड़ा इस सर्वलांस टीम कमिश्णरेट आतरा और खाना हरी परवत पुलिस द्वारा संयोग फ्रूप से एक फुट बड़ को अंजाम दिया गया है इसमें लगवाद दो सो किलो गांजे की रिकवरी की की गई उनका मोटर सॉबरेंड नहीं ऐसा था कि ये एक एंबूलेंस में पांच-पांच किलो के पैकेट्स में गांजा भरके उसको प्रट में रखके लेके आ रहा है थी और इस प्रेश्पिक इंपोर्ट थी इस पर दिन्यकारवाई की और इसको एप्रेहंड किया है इसमें एक चंद्रवी नाम का लेक्ती जो गोंडा का रहने वाला है उसकी गड़तारी हुई है इनके पास से छे नंबर प्लेट फरजी बरामद हुएं जो अलग अलग स्टेट्स के पूरिसार मत्यपदेश्पिस गड़के नंबर प्लेट्स प्रामद हुएं इस गुडव लोग इसमें शामिल हैं इस बारे में कोई जानकारी से रहो पाई हो और इसको आगई है दिल्ले अंसियार की तरफ लेते जा रहे हैं और यहां प्रांस्पोर्ट नगर में कुसी बढ़े काम से रहे हुए और उसी में हमें सोचना में जो हमने लिए पर लिए यह नोने खु पहर को इसकी जानता ही नहीं तरक को हिलोंने रेंट किया था और कर तक उयूज किया लिया आए उसको एम्डेंस को पैडिशार के लिए इसके बात करने का यह तरीका कहां से अया कुछ बतायो इस तरीके से के ट्रक इन दरर सब्सक्किए एग जारी है सारी बाते दिने वह झाल झाल